नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालुमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org आज हम बनाना सीखेंगे शीर खोर्मा इसके लिए जो अज़्जा हमें दरकार है वो ये है 6-8 अफराद के लिए 1-1.5 लिटर दूद 2 मुठी सिवईया 2 टेबल स्पून घी 2-3 अदद छोटी लाइची या हरी लाइची चीनी आधी प्याली बदाम 50 ग्राम छुआरे 50 ग्राम तरकीब सबसे पहले खुले मुगे बड़न में दूद को उबलने रग दें दूद उबलने के बाद चूला हलका कर दें इसके बाद एक अलग से पैन में दो चमज घी कड़कडाएं और इसमें तूटी हुई सुवईयों को और हरी लाइची को भून लें जब सुवईयां और हरी लाइची भून जाएं तो इसको इस उबले हुए दूद में शामिल करके पकने रग रहें अब इसमें आधी ब्याली चीनी या अपने जायके के हिसाब से कम या जादा करके इसमें डाल दें और इसमें चमचा चलाते रहें अब आप इसको पतला या गाढ़ा रखें ये आपकी मर्जी है इसके बाद इसमें छिले हुए कटे हुए बदाम और छुआरों की गुठलिया निकाल कर इन्हें भी बारिक बारिक काट लें और इसमें शामिल कर लें अब आप चूला बंद कर लें और इसे सर्फ कर लें मज़ेदार शीर खोर्मा तयार है आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई रसुपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए